हेलो प्रिय छात्रों, आज हम आपके लिए हिंदी व्याकरण एवं हिंदी शिक्षण शास्त्र के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। अगर आप CTET, MP TET VARG 3, UP TET, super TET, REET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें। वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करके बताएँ आपने कितने सही आंसर दिए। तो स्टार्ट करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्क्रीन पर very very most important question है, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, आपके पास ऑप्शन है चार, क्या सही आंसर होगा जल्दी से कमेंट करें। भाषा प्रयोग की कुशलता संभव है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का यहाँ पे करेक्ट आंसर सी होगा, अधिक से अधिक भाषा प्रयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सेकंड, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। भाषा एक विषय है, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करें। भाषा एक विषय है, सैद्धांतिक, व्यवहारिक, नीरस या चुनौतीपूर्ण, जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन होगा, नोट कर लें। भाषा एक विषय है आपका व्यवहारिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्ड, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। सृजनात्मकता का विकास करने में कौन सा सहायक नहीं है, बेहतरीन क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करेंगे बच्चों। सृजनात्मकता का विकास करने में सहायक नहीं है, प्रश्नों को उत्तर देना, कविता पूरी करना, चित्र पर आधारित मौखिक अथवा लिखित वर्णन, अधूरी कहानी को पूरा करना। नोट कर लें, सृजनात्मकता के विकास में बच्चों कविता पूरी करना आवश्यक है, सहायक है बिल्कुल। चित्र पर आधारित मौखिक अथवा लिखित वर्णन बहुत ज़्यादा आवश्यक है, तो अधूरी कहानी पूरी करना आवश्यक है लेकिन सहायक नहीं है, नोट कर लें। प्रश्नों के उत्तर देना, क्वेश्चन नंबर थर्ड का आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा, नोट कर लें। सृजनात्मकता के विकास में कौन सहायक नहीं है, प्रश्नों के उत्तर देना आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। जो बच्चे सुन नहीं सकते, जो बच्चे सुन नहीं सकते वह अधिगम कैसे करते हैं, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। वह शीघ्र भाषा सीख जाते हैं, वह भाषा का प्रयोग लिखित रूप से कर सकते हैं, उन्हें भाषा सीखने में समय लगता है, वह भाषा सीख नहीं सकते। आपके पास ऑप्शन है चार, दो ऑप्शन तो ऑटोमेटिक क्रॉस होगा क्योंकि उनमें दिख भी नहीं रहा है कि ऐसा हो सकता है। वह भाषा सीख नहीं सकते, बिल्कुल नहीं कह सकते, बच्चा भाषा सीखेगा किसी ना किसी रूप में तो सीखेगा, इसलिए फोर ऑप्शन गलत होगा। वह शीघ्र भाषा सीख सकते हैं, कुछ नहीं कह सकते हैं, धीमा भी सीख सकते हैं, मध्यम भी सीख सकते हैं और तेज भी सीख सकते हैं, कुछ नहीं कहा जा सकता, ठीक है। तो ये भी गलत हो गया। उन्हें भाषा सीखने में समय लगता है, बिल्कुल नहीं कह सकते।
हम स्पष्ट रूप से नहीं कह सकते हैं। जो ब, जो बच्चे सुन नहीं सकते उन्हें भाषा सीखने में समय लगता है। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं लेकिन सुन नहीं सकते, लेकिन अधिगम तेज कर लेते हैं, तो ये भी कंफर्म नहीं है। बेस्ट ऑप्शन रहेगा इसमें, नोट कर लें, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। वह भाषा का प्रयोग लिखित रूप से कर सकते हैं, नोट कर लें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव स्क्रीन पर बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करेंगे, सही आंसर किया होगा। बेहतरीन क्वेश्चन है। दैनिक कार्यों में मनुष्य किन दो कौशलों का सर्वाधिक प्रयोग करता है? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? अपने दैनिक जीवन में मानव किन दो कौशलों का सर्वाधिक प्रयोग करता है? नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर फाइव का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, श्रवण एवं वाचन कौशल। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बेहतरीन क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? सरस्वर वाचन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? Very very most important question है, वर्ग तीन के एग्जाम में किसी ना किसी सेट में आ सकता है। सरस्वर वाचन का मुख्य उद्देश्य होता है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर सिक्स का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन होगा, बच्चों में पढ़ने संबंधी झिझक को समाप्त करना। आंसर जानते हैं तो आप लोग कमेंट जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? निम्न में से किस प्रतियोगिता के लिए मौखिक अभिव्यक्ति की आवश्यकता नहीं होती है? बेहतरीन question, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है। आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से किस प्रतियोगिता में मौखिक अभिव्यक्ति की आवश्यकता नहीं होती है? नोट कर लें। वाद विवाद प्रतियोगिता में आवश्यकता होती है, अंताक्षरी में आवश्यकता होती है, भाषण में होती है, लेकिन कविता लेखन में आवश्यकता नहीं होती है। कविता लेखन प्रतियोगिता आपकी मौन अवस्था में भी ली जा सकती है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर आपका सेवन का आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा, कविता लेखन। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर एट, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। सुनना कौशल में शामिल है, आपके पास ऑप्शन है चार, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे बच्चों। सुनना कौशल में शामिल है, क्वेश्चन नंबर एट है स्क्रीन पर, एट का सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। तो नोट कर लें, सुनना कौशल में शामिल है। क्वेश्चन नंबर एट का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन होगा, यानी सेकंड ऑप्शन, प्रश्नों को ध्यानपूर्वक सुनने की क्षमता का विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर नाइन, सभी छात्र आंसर जानते हैं तो कमेंट जरूर करेंगे, जिससे कि मुझे पता चले आपकी तैयारी बच्चों अच्छे से चल रही है, ठीक है।
तो क्वेश्चन नंबर नाइन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बेहतरीन क्वेश्चन है, very very most important question है, आपके बच्चों एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, सुनना बोलना कौशलों के विकास के लिए सर्वोत्तम विधि कौन सी हो सकती है? क्वेश्चन नंबर नाइन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। सुनना बोलना कौशलों के विकास के लिए सर्वोत्तम विधि कौन सी हो सकती है? आपके पास ऑप्शन है चार, आंसर जानते हैं जल्दी से कमेंट करेंगे। कविता याद करवाकर बुलवाना, बच-, कक्षा के कुछ बच्चों द्वारा पाठ के अनुच्छेद पढ़कर सुनाना, अंताक्षरी गतिविधि का आयोजन करना, कहानी कहना और उस पर बच्चों की प्रतिक्रिया जानना। नोट कर ले बच्चों, ये क्या लिखा है, जानना लिखा है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर नाइन है स्क्रीन पर, नाइन का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। नोट कर लें, सुनना सुनना बोलना कौशलों के लिए विकास के लिए सर्वोत्तम विधि कौन सी है बच्चों? कहानी कहना और उस पर बच्चों की प्रतिक्रिया जानना। नोट कर लें, लास्ट में आपको नहीं दिख रहा है वो लिखा है जानना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर टेन। बच्चों इसका आंसर नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पे आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा, श्रवण कौशल के लिए कहानी कहना और उस पर बच्चों की प्रतिक्रिया जानना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर टेन, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बेहतरीन question, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। विकास ने अपने क्षेत्र में आयोजित रंगारंग कार्यक्रम के विषय में मित्रों को सुनाया, इस स्थिति में वह किस कौशल का प्रयोग कर रहा है? Very very most important question है, सभी छात्र कमेंट करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर टेन का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका वाचन कौशल। ठीक है, वाचन कौशल का प्रयोग हो रहा है, ठीक है, क्योंकि वो सुना रहा है, कौन सुना रहा है? विकास। ठीक है, भाषण कौशल नहीं होगा, लेखन कौशल नहीं होगा, श्रवण कौशल नहीं होगा। बेस्ट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर टेन का ए ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। Very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है वर्ग तीन के किसी ना किसी सेट में। ध्वनियों के विभेदीकरण में सहायक है। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर ग्यारह स्क्रीन पर, ग्यारह का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट करें। बेहतरीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी होगा श्रवण कौशल, ध्वनियों के विभेदीकरण में सहायक है। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका श्रवण कौशल। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर बारह, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर किया होगा। भाषा के प्राथमिक कौशल है, नोट कर लें, very very most important question है, जल्दी से कमेंट करेंगे सही आंसर किया होगा। भाषा के प्राथमिक कौशल है, क्वेश्चन नंबर बारह का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका डी ऑप्शन होगा श्रवण एवं वाचन। नोट कर लें क्वेश्चन नंबर बारह का डी आंसर करेक्ट होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है।
ठीक है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। भाषाई विकास को प्रभावित नहीं करता है, क्वेश्चन को समझें, भाषाई विकास को प्रभावित नहीं करता है। आपके पास ऑप्शन है चार, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भाषाई विकास को प्रभावित नहीं करता है, नोट कर लें, प्रभावित नहीं करता है। क्वेश्चन को समझें, संकोच प्रभावित करता है, व्यक्तित्व बुद्धि प्रभावित करता है, मधुर वाणी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का बी आंसर करेक्ट होगा, भाषाई विकास को प्रभावित नहीं करता है, मधुर वाणी होगा। नोट कर लें, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम ओरिएंटेड है, आपके एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। छात्र व्याकरण के माध्यम से करना सीखते हैं, आपके पास ऑप्शन है चार, आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे बच्चों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा। छात्र व्याकरण के माध्यम से, नोट कर लें, छात्र व्याकरण के माध्यम से भाषा का लिखित एवं मौखिक रूप से शुद्ध प्रयोग करना सीखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा, नोट कर लें। आंसर जानते हैं तो बच्चों कमेंट जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। भाषा की शिक्षिका होने के नाते व्याकरण पढ़ाते हुए आपका उद्देश्य होगा। आपके पास ऑप्शन है चार, जल्दी से कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। बेहतरीन question, very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन होगा, नोट कर लें। भाषा की शिक्षिका होने के नाते व्याकरण पढ़ाते हुए आपका उद्देश्य होगा भाषा का शुद्ध प्रयोग करना, प्रयोग करके सिखाना। नोट कर लें, करना और सिखाना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आपका यहाँ पे बच्चों नोट कर लें, फिफ्टीन का आपका बी आंसर करेक्ट होगा, ठीक है। भाषा का शुद्ध प्रयोग करना और सिखाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह का यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा। बेहतरीन question, very very most important question है, वर्ग तीन के एग्जाम में आने की प्रबल संभावना है। निगमन विधि क्या है, उदाहरण देकर इसमें बच्चों को पढ़ाया जाता है। भाषा का अनुकरण करने की विधि है, नियम बताकर उदाहरण देना, बिना उदाहरण दिए भाषा सिखाना। आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिक्सटीन का बच्चों आंसर आप नोट कर लें, निगमन विधि होती है इसमें, निगमन विधि का यहाँ पे सी आंसर करेक्ट होगा, नोट कर लें। नियम अथवा सूत्र की सहायता से बच्चों को पढ़ाना, नियम अथवा सूत्र की सहायता से बच्चों को पढ़ाना। निगम विधि में, निगमन, निगमन विधि में सूत्रों का प्रयोग किया जाता है, नियमों का प्रयोग किया जाता है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, आंसर जानते हैं तो बच्चों जल्दी से कमेंट करेंगे, सही आंसर क्या होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है स्क्रीन पर। मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग करना, मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग करना, इसका उद्देश्य क्या होता है? आपके पास ऑप्शन है चार, जल्दी से कमेंट करें सही आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन सही होगा, भाषिक अभिव्यक्ति को प्रभावी बनाता है। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आपका बी आंसर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है स्क्रीन पर, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। मैंने चाट खाई फिर मैं हंसी, शर्मिला का यह भाषा प्रयोग मुख्यतः किसकी ओर संकेत करता है? जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 18 का आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, नियमों का अति सामान्यीकरण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 19 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी सड़क को सड़क बोलते हैं, इसका सबसे संभावित कारण क्या होगा? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करें। बेहतरीन क्वेश्चन है, एग्जाम में अक्सर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। आपकी कक्षा में कुछ विद्यार्थी सड़क को सड़क बोलते हैं, इसका सबसे संभावित कारण क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन करेक्ट होगा, उनकी मातृभाषा का प्रभाव। आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? बेहतरीन question, very very most important question है, बहुभाषिक कक्षा में समस्या है। नोट करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुभाषिक कक्षा में समस्या है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बच्चे यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? शिक्षक संबंधी, छात्र संबंधी, भाषा संबंधी, उपयुक्त सभी। नोट कर लें बच्चों, बहुभाषिक कक्षा में समस्या है, उपयुक्त सभी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आपका डी आंसर करेक्ट होगा। मेरे प्रिय छात्रों, आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लगता है, हमारा स्टडी मटेरियल अच्छा लगता है तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बच्चों घंटी जरूर दबा दें। क्वेश्चन नंबर 21 स्क्रीन पर बेहतरीन question, very very most important question है। स्वाभाविक अभिव्यक्ति, कल्पनाशीलता, कौशल और सोच को विकसित करना करने का उद्देश्य क्या होता है? आपके पास ऑप्शन है चार, जल्दी से कमेंट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 21 नोट कर लें। स्वाभाविक अभिव्यक्ति, कल्पनाशीलता, कौशल और सोच को विकसित करना भाषा शिक्षण का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी वन का यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 22 है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। आपने पढ़ा होगा किताबों में तो जल्दी से कमेंट करेंगे। गिरहात्मक कौशलों में शामिल है, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 22 है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करेंगे बच्चों सही आंसर क्या होगा।
गिरहात्मक कौशलों में शामिल है? 22 का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका पढ़ना और सुनना। नोट कर लें, क्वेश्चन नंबर 22 का आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा, गिरहात्मक कौशलों में शामिल है 22। 22 का बच्चों करेक्ट आंसर होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन पढ़ना और सुनना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 23। सभी छात्र कमेंट करेंगे सही आंसर क्या होगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। यदि छात्र की इंद्रियों में दोष है तो वह ना भीख, तो वह ना भाषा सीख सकता है और ना ही अपने मनोभावों को अभिव्यक्त कर सकता है। अगर उसकी ज्ञान इंद्रियों में दोष है तो ना तो वह भाषा सीख सकता है और ना ही मनोभावों को अभिव्यक्त कर सकता है। आप आंसर बताएंगे, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा तो वह, ठीक है, नोट कर लें, पठन, श्रवण, दृश्य। जल्दी से कमेंट करेंगे या उपयुक्त में से कोई नहीं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है 23। 23 का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका बी ऑप्शन होगा आपका श्रवण कौशल। 23 का आपका बी आंसर करेक्ट होगा। आंसर जानते हैं तो बच्चों कमेंट जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में से कौन सी शिक्षण विधि श्रवण कौशलों के शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी है? आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। Very very most important question है स्क्रीन पर, जल्दी से कमेंट करेंगे। 24 का बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर किया होगा। निम्न में से कौन सी शिक्षण विधि श्रवण कौशल के शिक्षण में सर्वाधिक उपयोगी है? 24, 24 का बच्चों आंसर नोट कर लें। प्रश्नोत्तर, स्वर वाचन, भाषण, ये सभी नोट कर लें। 24 का आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा। मेरे प्रिय छात्रों, आप लोग वीडियो को शेयर जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों को क्लास में लाने की कोशिश करें। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर 25, बेहतरीन question, very very most important question है। आंसर जानते हैं तो जल्दी से कमेंट करेंगे। बोलना कौशल के विकास के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है। आपके पास ऑप्शन है चार, आपके पास ऑप्शन है चार। आंसर जानते हो जल्दी से कमेंट करेंगे। बोलना कौशल के विकास के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकता है। Very very most important question है, एग्जाम में आ सकता है, जल्दी से कमेंट करेंगे। 25 का बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। 25 का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन होगा परस्पर वार्तालाप। तो अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगता है लाइक करें, शेयर करें। हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.